नमस्कार दोस्तों मैं भोला सी आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल भोला कलासेज में दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं माध, माध्यक, माधिका को कैसे हल किया जता है चलिए पाला प्रस्ण को है आठ, साथ, चौप, पान, नो, आठ, दस, बारा, चौदोस, बारा का आकडा दिया हुआ है और इनका माध्यक याद करना है तो माध्यक याद करने के लिए बहुत असान शोट तरीका है है चलिए बहुंत को हरु करते हैं कि सबिप सोंग्याओं को पहले भरते क्रां में लिखने अगा इसके बाद चो गोर एप पांच visitor बादा जोगम साथ साथ के बाद आठ, फिर आठ, आठ के बाद, नव, नव के बाद, दास, दास के बाद, बारा, बारा के बाद, चवदा, सभी को आपस में जोड़ देंगे, अब गिननेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांचे, साथ, आठ, नव, एक, दो, तीन, चार, पांचे, साथ, आठ, नव, जितना आकळा है, उसको गिनकर लिख लेंगे, नो गोँ अकडा है, नो लिख लिए, अब पांचे, 11, 11, 17, 18, 18, 8, 26, 26, 26, 27, 24, 24, 24, 46, 43, 43, 43, 43, 43, 43, 23, 45, 25, 25, 25, 25, 25, 25, 25, 24, 85, 89, 89 बट्टा 9 इसको भाग दे देंगे 9 अठे 72 साथ बचा है तो 9 चक्चो नो साथ तीरे साथ नो साथ नो साथ तीरे साथ फिर साथ बचा नो साथ तीरे साथ यानि कि 8.78 इनका माध्यक हो गया इसी तरह आगला कोस्चन है छो चाथ पांच साथ नो आठ साथ नो का माध्य ग्याद करें चली इनको भी ट्राई कर लेंगे पाला कोस्चन को हल कर लिए चली दूसरा कोस्चन सभी को पहले बड़ते करम में लिख लेंगे सबसे चोटा कौन है चाथ इससे बड़ा पांच इससे बड़ा छो इससे बड़ा साथ इससे बड़ा डॉबल साथ है डॉबल साथ लिख लेंगे एक काठ फिर नौ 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 हो गया गिन लिए एक तो तेन चार पांच छे साथ आठ एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ चली इसको आपस में जोल लेते हैं चार पांच नौ छो पंदरा साथ बाईस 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 साथ augणत्य सैंतीसँ आथिस बाईस आट्यस आक तेन चालीश चार चार पांच पन और काउंट करके गिल लेंगे आको कि संख्या को दो चार छे आठ है अठ हो गया आठ से भागा देंगे अठ यद्यद का में अठ्ञे हो जाए इंड में मअ आठ फान टुक्त ₹ड reasonably संख्या दो चार अठ्ञे एंड माद करें आठ ख्याएं अठ्ञे हो जाएंड तो आठा ठाई, चोओं साथ, फिर छो बच गया, तो हो जाएगा आठचा करता लीश, आठ साथे, छो पॉइंट, चार बच्चा, आठ पचे, चालिश, यानिकि छो पॉइंट, आठ साथ, पाँच, या छो पॉइंट, नो, इसका माधे निकल गया, चलिए, आगला कोस्चन आठ, साथ, पारा, पंद्रा, दोस, नो, इगारा का माधिका गयाद करें, दोस्तों, माध्यक से माधिका ये की होता है, और माधि से माधिका असान होता है, चलिए, माधिका कैसे निकल करते हैं, बहुत असान है, माधिका निकलना, चलिए, पहले आकडों को बढ़ते करम मे लिख लेते हैं सबसे छोटा अंग को देखेंगे पहले सबसे छोटा अंग साथ है साथ इससे बड़ा आठ है इससे बड़ा नौव इस से बड़ा दस इस इस से बढ़ा 12 इससे बढ़ा 15 अब गिल लेंगे संग्या को एक डू तीन चार पांचे साथ एक डू तीन चार पांचे साथ अब ज्यान दीजी दोस्तों अब हमको कुछ करना नहीं है इसका इंसार आगे देखिए इधर से साथ तीन दुनी चाव यानि कि तीन इसका बीच में जो अंक पड़ेगा जो अंक बीच में पड़ा वहीं उसका माधिका होता है यानि कि इसका एंसर दस सई होगा चलिए आगला प्रस्ण है साथ छोब नौ बाराथ चार आठ पांच साथ पंदरा यानि आकड़ा दिया है और इनका भी माधिका आग्याद करना है तो चलिए लिख लेते हैं सबसे छोटा आँको पलिएकर चार चार के राध पांच पांच के वाध चो चो के बाद साथ कि साथ के बार के बार के बार के आठ आठट आठकी बार नो मों के बाद 12 कjang के बाद 15 अब घिल लेते हैं 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 7 1 है 7 double है double लिकलेगे 7 को चली अब हो गया अब अब इसको पहले गिल कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यानि कि 4 4 का जोड़ा लाईजेगा 4 2 8 बिच में जो एक बचा 9 इनि कि 4 को का जोड़ा लाईगा दो दो चार दो दो चार और जो बीच ये बाचा वो ही संख्या उसका माधिका होता है